आज हम बात करने वाले हैं, अगर आपके फ़ोन में Miss Call Notification Show नहीं हो रहा है तो इस प्रॉब्लम को कैसे ठीक करें। इस प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए आप अपने फ़ोन में सेटिंग्स को ओपन करिए। सेटिंग्स को ओपन करके नीचे आइए। नीचे आकर आपको मिलेगा ऐप्स का ऑप्शन। ऐप्स पर क्लिक करिए। ऐप्स पर क्लिक करके मैनेज ऐप्स पर क्लिक करिए। उसके बाद सर्च का ऑप्शन आएगा, इस पर क्लिक करिए। यहाँ पर सर्च करिए P H O N E phone. Search करने पर आएंगे दो ऑप्शन, एक आएगा फ़ोन, एक आएगा फ़ोन सर्विसेज। तो सबसे पहले फ़ोन पर क्लिक करिए। क्लिक करके स्टोरेज पर क्लिक करिए, क्लियर डेटा पर क्लिक करिए, क्लियर ऑल डेटा पर क्लिक करके ओके करिए। अब उसके बाद बैक आइए। उसके बाद आप नीचे नोटिफिकेशंस के ऑप्शन पर क्लिक करिए। अगर आपका ऊपर शो नोटिफिकेशन या फिर अलाउ नोटिफिकेशन चालू नहीं है तो इसे आप चालू करिए। हमारा बाय डिफ़ॉल्ट चालू है, देख सकते हैं। तो ये जो नीचे ऑप्शन आ रहे हैं, इन सारे ऑप्शंस को चालू करिए अगर आपके चालू नहीं हैं। उसके बाद बैक आइए, फिर से बैक आइए, फ़ोन सर्विसेज पर क्लिक करिए, फोर्स स्टॉप करिए, ओके करिए। स्टोरेज में जाकर क्लियर डेटा पर क्लिक करिए, ओके करिए। अब उसके बाद फिर से बैक आइए, बैक आइए, फिर से ऊपर कैंसिल पर क्लिक करिए। अब उसके बाद आपकी प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। बट अगर प्रॉब्लम ठीक नहीं होगी तो ऊपर राइट साइड में तीन डॉट पर क्लिक करिए। उसके बाद रीसेट ऐप प्रेफरेंसेस पर क्लिक करिए और नीचे रीसेट ऐप्स पर क्लिक करिए। ये करने से कोई आपका डेटा डिलीट नहीं होगा। और ये करने के बाद आप बैक आ सकते हैं। हमने पहले से कर लिया है तो हम कैंसिल करेंगे, बट आप रीसेट ऐप्स पर क्लिक करके इस प्रोसेस को कर लीजिए। अब उसके बाद बैक आइए, फिर से बैक आइए और अब अपने फ़ोन को आप बंद करके चालू करिए, यानी कि रीस्टार्ट करिए। उसके बाद आपकी प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। तो वीडियो पसंद आई, वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।